गुड मॉर्निंग बच्चों, आज हम चैप्टर सेकेंड प्रजनन, ठीक, जीव विज्ञान, ठीक, का आपका, ठीक, ये चैप्टर सेकेंड है प्रजनन। तो आपको प्रजनन का अगला टॉपिक का आज अध्ययन करना है। ठीक, आपका जो प्रजनन प्रजनन का जो अगला टॉपिक है, ठीक, वो है जनसंख्या। ठीक तो आज हम पढ़ेंगे जनसंख्या है क्या, ठीक तो देखेंगे, ठीक, जनसंख्या क्या है। ठीक, जनसंख्या क्या है? किसी विशेष स्थान, ठीक, किसी विशेष स्थान, क्षेत्र या नगर में रहने वाले कुल लोगों की संख्या, ठीक, जनसंख्या कहलाती है। ठीक तो अगर पूछा जाएगा जनसंख्या में लिखना होता है तो क्या हम बताएंगे कि किसी विशेष स्थान, क्षेत्र या नगर, ठीक, में रहने वाले कुल लोगों की संख्या, कुल लोग मतलब टोटल जो प्यूपिल हैं, ठीक, कुल लोग हैं, ठीक, कुल लोगों की संख्या क्या होती है? जनसंख्या कहलाती है। ठीक है तो क्या कह रहा है कि जन जनसंख्या में बढ़ोतरी को जनसंख्या वृद्धि कहा जाता है। ठीक है, जनसंख्या में अगर बढ़ोतरी होती है तो उसे क्या बोलते हैं? ठीक, जन जनसंख्या वृद्धि कहा जाता है। ठीक है, जो कि वर्तमान में चिंता का विषय है। ठीक तो देखेंगे इससे हानियाँ क्या हैं, जनसंख्या जो वृद्धि हो रही है, ठीक, उससे हानियाँ क्या हैं। ठीक तो देखें हेडिंग डालेंगे जनसंख्या वृद्धि के कारण हानियाँ। ठीक, हानियाँ डालेंगे। इसके बाद नंबर एक हेडिंग है शिक्षा व्यवस्था की समस्या, सबसे मेन, सबसे प्रमुख। ठीक, हेडिंग क्या है? ये आपकी मेन हेडिंग है शिक्षा व्यवस्था की समस्या। ठीक, अगर जनसंख्या की वृद्धि है, ठीक, तो इससे सबसे पहली जो प्रमुख समस्या है, ठीक, वो है शिक्षा व्यवस्था की समस्या। ठीक तो बढ़ती जनसंख्या के अनुपात में शिक्षण संस्थाएं कम होने से विद्यालयों में उपस्थित संसाधनों पर बोझ पड़ता है। ठीक, तथा बच्चों को पढ़ाई के लिए प्रवेश पाना कठिन हो गया है। ठीक, जैसे विद्यालयों के कमरे, फर्नीचर, खेल के मैदान आदि बढ़ती जनसंख्या के लिए, ठीक, महत्वपूर्ण है। तो क्या कह रहा है कि ठीक, ये मेन हो गया आपका। आप देखें अगला, ठीक, दूसरा ठीक, दूसरा क्या है, रोजगार की समस्या। हाँ, रोजगार की समस्या तो बहुत ही यहाँ पर प्रमुख समस्या है। ठीक, जनसंख्या वृद्धि से बेरोजगारी की समस्या भी बढ़ती जा रही है। तो इतने समय जो है ना सबसे मेन आपका ये चीज़ है क्या, बेरोजगारी। पढ़े लिखे लोग जो है ना उन उनको क्या है, वो भी बेरोजगार बैठे हैं। ठीक, तो यहाँ पर सबसे मेन है कि जो रोजगार मतलब रोजगार नहीं प्राप्त हो रहा है। ठीक, तो क्या है कि जनसंख्या वृद्धि से बेरोजगारी की समस्या भी बढ़ती जा रही है। ठीक, अगर जनसंख्या वृद्धि हो रही है, ठीक है, और शिक्षित लोग भी हो रहे हैं, लेकिन क्या उनकी जो रोजगार नहीं प्राप्त हो रहा है, ठीक, वो सबसे मुख्य समस्या है। ठीक, तो यहाँ पर ये हो गया। आप देखें अगला क्या है, खाद्य आपूर्ति की समस्या। ठीक है, जनसंख्या वृद्धि हो जाने से खाद्य आपूर्ति की भी समस्या होती है। तो देखिए इसके अंदर हम क्या लिखेंगे, जनसंख्या की वृद्धि के अनुपात में खाद्यान्नों का उत्पादन कम हो रहा है। ठीक, क्या कह रहा है कि जनसंख्या की वृद्धि के अनुपात में खाद्यान्नों का उत्पादन कम हो रहा है, ठीक, जिसके कारण लोगों को खाद्य सामग्री कम मात्रा में उपलब्ध हो पा रही है। ठीक, बच्चे कुपोषण का शिकार हो रहे हैं। खाद्य आपूर्ति की समस्या क्यों? क्योंकि जनसंख्या वृद्धि है, ठीक है, अब इतना जो है उन ना रोजगार है, ठीक, तो जो आपका जो उनका मतलब खाद्यान्न ज़्यादा नहीं खरीद पा रहे हैं, तो इससे क्या हो रहा है कि मतलब खिला पिला नहीं रहे हैं, जनसंख्या ज़्यादा हो गई है तो उतना पोषण नहीं कर पा रहे हैं, ठीक, और रोजगार भी नहीं है। तो यहाँ पर क्या है कि जनसंख्या की वृद्धि के अनुपात में खाद्यान्नों का उत्पादन कम हो रहा है, ठीक, जिसके कारण लोगों को खाद्य सामग्री कम मात्रा में उपलब्ध हो पा रही है, ठीक, बच्चे कुपोषण का शिकार हो रहे हैं, ठीक, तो उतनी अच्छी सुविधा नहीं प्राप्त हो रही है, ठीक, जब रोजगार नहीं है तो कोई सुविधा भी प्राप्त नहीं हो रही। तो इससे क्या होता है कि जो बच्चे बच्चों का पोषण पालन पोषण हो रहा है, ठीक, वो अच्छे से नहीं हो रहा है, ठीक, बस केवल क्या हो रहा है कि वो जो अपनी जीविका केवल चला रहे हैं, ठीक, तो क्या कहेंगे, बच्चे कुपोषण का शिकार हो रहे हैं, ठीक। फिर देखें आगे, ठीक, अगली हेडिंग क्या है, स्वास्थ्य एवं चिकित्सा सेवा समस्या। सबसे मेन ये भी है, क्या है कि स्वास्थ्य एवं चिकित्सा सेवा समस्या, ठीक, जनसंख्या वृद्धि हो जाने से सबसे इसमें भी समस्या होती है। क्या है कि परिवार में बच्चे अधिक होने से, ठीक, परिवार में अगर बच्चे अधिक हैं तो उससे माँ का स्वास्थ्य खराब हो जाता है, ठीक, इसीलिए क्या है कि ठीक, क्या कह रहा है कि परिवार में बच्चे अधिक होने से माँ का स्वास्थ्य खराब हो जाता है, ठीक, जिससे बच्चों की उचित परवरिश नहीं होने से, ठीक, वे बीमार तथा दुर्बल हो जाते हैं, ठीक। तो यहाँ पर क्या कह रहा है कि अगर बच्चे जनसंख्या वृद्धि हो रही है, ठीक, तो परिवार में बच्चे अधिक हो रहे हैं, ठीक, तो क्या होता है, सबसे मेन होता है कि माँ का स्वास्थ्य खराब हो जाता है, ठीक, और जब अगर माँ का स्वास्थ्य खराब है तो क्या होगा, बच्चे, बच्चों की अच्छी परवरिश नहीं हो पाएगी, ठीक, और इससे क्या होगा, इससे बच्चे क्या हो जाएँ, कुपोषण का शिकार हो जाएंगे, ठीक, और दुर्बल हो जाएंगे, बीमार हो जाएंगे, ठीक। तो इस ये मेन समस्या है, ठीक। हमारे देश में अस्पतालों की संख्या कम होने के साथ साथ उन्हें पर्याप्त औषधियाँ भी उपलब्ध नहीं हो पाती हैं, ठीक। तो जो हमारे देश में क्या कह रहा है कि अस्पतालों की संख्या कम होने के साथ साथ उन्हें पर्याप्त औषधियाँ भी उपलब्ध नहीं हो पाती हैं, ठीक। तो देखिए आगे क्या है, परिवार नियो-, नियोजन, ठीक, परिवार नियोजन हेडिंग है, ठीक। तो इसके अंदर देखिए क्या है, परिवार कल्याण हेतु बच्चों की संख्या सीमित कर। सबसे मेन ये भी है कि हमें परिवार, यहाँ पर बताया जा रहा है कि परिवार नियोजन करना चाहिए, ठीक। क्या कह रहा है कि परिवार कल्याण हेतु, ठीक, अगर परिवार में बच्चों मतलब बच, परिवार का कल्याण होना है तो क्या करना है, बच्चों की संख्या सीमित करनी है, ठीक। तो क्या करें, परिवार कल्याण हेतु बच्चों की संख्या सीमित कर परिवार को नियोजित करने की प्रक्रिया को परि-, परिवार नियोजन कहते हैं, ठीक। तो यहाँ पर सबसे मेन यही चीज़ है, अगर बच्चे, बच्चों की संख्या कम होगी तो उनको अच्छी सुविधा ज़्यादा उपलब्ध हो पाएगी, ठीक है। और जो आप, जो कुपोषण का शिकार हो रहे हैं, जो दुर्बल हो रहे हैं, तो उनको अच्छी चीज़ें उपलब्ध हो पाएंगी, ठीक। तो यहाँ पर यही कह रहा है परिवार नियोजन, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, परिवार कल्याण हेतु बच्चों की संख्या सीमित कर परिवार को नियोजित करने की प्रक्रिया को परिवार नियोजन कहते हैं, ठीक। तो फैमिली प्लानिंग कहते हैं। इसके आगे देखेंगे हेडिंग, जनसंख्या वृद्धि को नियंत्रित करने की प्रक्रिया या उपायों में परिवार नियोजन की विधियां। तो सबसे पहले हेडिंग क्या है यहाँ पर, अस्थायी विधियां पढ़ेंगे, ठीक है। ये, ये क्या कह रहा है कि जनसंख्या वृद्धि को नियंत्रित करने की प्रक्रिया या उपायों में परिवार नियोजन की विधियां, ठीक है, किस तरह नियंत्रित हो पाएगा, तो ये विधियां हैं, क्या है, अस्थायी विधियां हैं, ठीक है। सुरक्षित काल में संपर्क, ठीक। तो देखिए इसके अंदर आपको लिखना है, हमने हेडिंग केवल डाली है और आपको केवल सुनकर इसको जो है ना लिख लेना है, ठीक। तो क्या है, सुरक्षित काल में संपर्क, कह रहा है कि मासिक धर्म से एक सप्ताह पूर्व, ठीक, क्या कह रहा है कि मासिक धर्म से एक सप्ताह पूर्व, ठीक, वह एक सप्ताह बाद का समय सुरक्षित काल माना जाता है, ठीक है। तो ये क्या होता है कि ये जो है ये महिलाओं में होता है, ठीक। तो क्या कह रहा है कि मासिक धर्म होता है, ठीक है, से एक सप्ताह पूर्व एक सप्ताह बाद का समय सुरक्षित काल माना जाता है, ठीक। इस काल में इस काल में, ठीक है, लैंगिक संपर्क स्थापित करने पर गर्भधारण की संभावना कम रहती है, परंतु यह विधि अधिक विश्वसनीय नहीं है, ठीक, यह विधि क्या है, अधिक विश्वसनीय नहीं है, ठीक। इसके बाद देखिए धैर्य, ठीक, धैर्य में क्या लिखना है, तो असुरक्षित काल में आत्मसंयम रखना चाहिए तथा लैंगिक संपर्क स्थापित नहीं करना चाहिए, ठीक, धैर्य में कह रहा है, ठीक। इसके बाद देखिए लूप क्या है, ठीक, लूप क्या है, स्त्रियां स्त्रियां लूप लगवाकर, ठीक, गर्भ धारण करने से अपना बचाव कर सकती हैं, ठीक। तो ये आपका जो है, ठीक, किताबों में भी दिया हुआ है, आप किताब से भी पढ़ सकते हैं, ठीक। तो धैर्य है, इसके बाद लूप हो गया, इसके बाद निरोध क्या है, ठीक है, निरोध का प्रयोग पुरुष तथा स्त्री में से, ठीक है, निरोध आप पढ़ेंगे इसके बाद। तो निरोध क्या है, निरोध का प्रयोग पुरुष तथा स्त्री में से किसी एक द्वारा किया जाता है। इसके प्रयोग से गर्भ धारण होने की कोई भी संभावना नहीं हो सकती है, ठीक। तो पता नहीं भाई, ठीक, आगे देखें क्या है ये, ठीक है, आपको किताब से ही पढ़ लेना है, किताब से लिख लेना है, अगर समझ में सुनने में समझ में ना आए तो किताब से लिख लेना है, ठीक। तो देखिए हमने हेडिंग हेडिंग केवल डाली है, ठीक है। अब देखिए इसके बाद क्या है, गर्भ निरोधक गोलियां, ठीक है। तो ये क्या है, आ, इसको देखो क्या है ये, ठीक, आजकल ऐसी गोलियां उपलब्ध हैं, ठीक, जिनके सेवन से गर्भ धारण की संभावना समाप्त हो जाती है, ठीक है। तो ये हो गया इसके विषय में। इसके बाद देखें गर्भ समापन। तो गर्भ समापन क्या है, गर्भ धारण करने के बाद भी एक सीमित काल के भीतर किसी कुशल व विशेषज्ञ डॉक्टर से गर्भ समापन कराया जा सकता है, ठीक। तो इसके विषय में ये है। फिर देखें इसके बाद हेडिंग क्या है, स्थायी विधियाँ, ठीक है। स्थायी विधियाँ क्या हैं, तो आपको ठीक है, जो ये हेडिंग है, अगर हेडिंग के अंदर आपको किताब का भी अगर जो सुनने में अगर समझ में आए तो लिख लेना है, ठीक, नहीं तो आपको किताब का भी यूज कर लेना है, ठीक है, या या ठीक। इसके बाद देखिए स्थायी विधियाँ, तो स्थायी विधियाँ क्या हैं, ठीक, इस नंबर एक हेडिंग है स्त्री का, ठीक, नसबंदी ऑपरेशन, ठीक है। तो ये है क्या, इसके अंदर पढ़ेंगे, ठीक है, स्त्री का नसबंदी ऑपरेशन पता है क्या, तो देखेंगे क्या है, स्त्री में अंड नलिका के ऑपरेशन के बाद गर्भ धारण नहीं हो सकता, ठीक, यह विधि स्थायी होती है, ठीक है, यह कार्य संतान उत्पत्ति के समय ही कराया जा सकता है, ठीक। तो ये हो गया स्त्री का नसबंदी ऑपरेशन। फिर देखिए पुरुष का नसबंदी ऑपरेशन, ठीक, तो ये क्या है, पुरुष में शुक्र नलिका के ऑपरेशन से भी गर्भधारण की समस्या स्थायी रूप से दूर हो जाती है, ठीक। तो ये हो गया पुरुष का नसबंदी ऑपरेशन। इसके बाद ये अन्य विधियाँ, ठीक है, अन्य विधियाँ में क्या हम लिखेंगे, हेडिंग डालेंगे टीका। टीका क्या है, गर्भ धारण रोकने हेतु, ठीक है, सीमित प्रभाव वाली टीका विकसित कर लिया गया है, ठीक, टीका हो गया। इसके बाद क्या है, विवाह योग्य आयु, ठीक, विवाह योग्य आयु क्या है, लड़के के लिए 25 वर्ष तथा लड़की के लिए 21 वर्ष की होनी चाहिए, ठीक। जो आपकी ये न्यूनतम यहाँ पर क्या है, ये आयु है, लड़के के लिए 25 वर्ष और लड़की के लिए 21 वर्ष की होनी चाहिए, ठीक, ये न्यूनतम उम्र है आप ये विवाह योग्य आयु, ठीक। इसके बाद क्या है कि हाँ, इसके बाद हम पढ़ेंगे, देखें अगला, ठीक है, अगला क्या है, जीवधारियों के लिए जनन करना अनिवार्य। अब ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक, तो इनको लिखना है, तो इनको हम पढ़ेंगे। क्या कह रहा है कि प्रश्न आपका पूछ पूछा जा सकता है, ठीक, बहुविकल्पी में क्या पूछा जा सकता है कि जीवधारियों के लिए जनन करना अनिवार्य है ताकि, तो आपको बताना है पीढ़ी दर पीढ़ी प्रजाति की निरंतरता को बनाए रखने के लिए जीवधारियों के लिए जनन करना अनिवार्य है, ठीक। ये कह रहा है कि पीढ़ी दर पीढ़ी प्रजाति की निरंतरता को बनाए रखने के लिए, ठीक, जनन करना अनिवार्य है। फिर देखिए अगला पॉइंट क्या है, जीवों में विभिन्नताएं उत्पन्न होती हैं, तो हमें क्या बताना है उत्तर में कि जीवों में लैंगिक जनन द्वारा विभिन्नताएं उत्पन्न होती हैं, ठीक। फिर देखिए अगला क्या, अगला क्या, अलैंगिक जनन मुकुलन द्वारा होता है, किसमें, तो बताना है, ठीक, ईस्ट में, ठीक, ईस्ट में अलैंगिक जनन मुकुलन द्वारा होता है, ठीक। फिर देखिए अगला पॉइंट क्या है, पूछा जाएगा कि ठीक, अलैंगिक जनन मुकुलन द्वारा संपन्न होता है, किसमें संपन्न होता है अलैंगिक जनन मुकुलन द्वारा, तो आपको बताना है हाइड्रा, हाइड्रा में अलैंगिक जनन, ठीक, मुकुलन द्वारा संपन्न होता है। ये आपके बहुविकल्पी प्रश्न हमने यहाँ पर बनाए हैं, ठीक, तो आपको ये करने हैं। फिर देखिए इसके बाद इम्पोर्टेंट पॉइंट में अगला क्या है कि पराग कोश में होते हैं, तो आपको बताना है पराग कोश में पराग कण होते हैं, ठीक, तो आपको ये याद तैयार करना है। फिर देखिए इसके बाद क्या है कि अगर पूछा जाए कि लघु बीजा लघु बीजाणु उत्पन्न होते हैं किसमें, तो आपको बताना है कि पराग कोश में लघु बीजाणु उत्पन्न होते हैं, ठीक। इसके बाद देखिए अगला कि एक पुष्प के स्त्री केसर के मध्य भाग को कहते हैं, ठीक, तो क्या कहते हैं, तो हमें बताना है कि एक पुष्प के स्त्री केसर के मध्य भाग को वर्तिका कहते हैं, ठीक, तो ये हो गया। फिर देखिए अगला, पराग कणों का पराग कोश से वर्तिकाग्र तक स्थानांतरण कहलाता है, ठीक, तो पराग कणों का पराग कोश से वर्तिकाग्र तक स्थानांतरण परागण कहलाता है, ठीक। फिर देखिए इसके बाद क्या है कह रहा है कि कीट परागण होता है किसमें, तो आपको बताना है साल्विया में कीट परागण होता है, ठीक, जबकि मक्का में क्या होता है, मक्का में वायु परागण होता है तथा वैलिस्नेरिया में क्या होता है, जल परागण होता है। तो आपके इसमें तीन प्रश्न बने, ठीक, बहुविकल्पी प्रश्न बन सकते हैं तीनों में कि कीट परागण होता है किसमें, तो आपको बताना है साल्विया में, ठीक। और मक्का में क्या, मक्का में आ, आ, मतलब क्या होता है, इस तरह का प्रश्न बन सकता है, तो आपको बताना है मक्का में वायु परागण होता है, ठीक, तथा वैलिस्नेरिया में क्या होता है, तो जल परागण होता है, ठीक। तो ये आपका क्वेश्चन हो गया। आप देखिए इसके आगे, निषेचन के दौरान परागकण से निकलने वाली पराग नलिका सामान्यतया द्वारा बीजांड में प्रवेश करती हैं, ठीक। तो कह रहा है कि किसके द्वारा बीजांड में प्रवेश करती हैं, कह रहा है निषेचन के दौरान परागकण से निकलने वाली पराग नलिका सामान्यतया बीजांड द्वार द्वारा बीजांड में प्रवेश करती हैं। तो आपको क्या बताना है, बीजांड द्वार द्वारा बीजांड में प्रवेश करती हैं, ठीक। अगला देखिए, परागकण का जनन केंद्रक नर युग्मक बनाता है, तो आपको क्या बताना है, परागकण का जनन केंद्र दो नर युग्मक बनाता है। फिर देखिए इसके बाद पुष्पीय पादपों में निषेचन में होता है, ठीक, पुष्पीय पादपों में निषेचन भ्रूण कोश में होता है, ठीक। फिर देखें अगला क्या है, द्विनिषेचन आवृत आवृत ठीक आवृत बीजी में पाया जाता है। तो क्या बताना है, द्विनिषेचन आवृत बीजी पादपों में पाया जाता है, ठीक, मतलब पेड़ पौधों में पाया जाता है। फिर देखेंगे अगला, द्विनिषेचन क्रिया में त्रिक संलयन के पश्चात बनने वाले ऊतक का नाम है। तो आपको बताना है कि द्विनिषेचन क्रिया में त्रिक संलयन के पश्चात ठीक बनने वाले ऊतक का नाम भ्रूणपोष है, ठीक। फिर इसके बाद देखेंगे अगला पॉइंट क्या है, सारे ये इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं, इनसे बहुविकल्पी प्रश्न आपके बनेंगे, तो आपको इसको तैयार करना है। देखिए इसके क्या है, निषेचन के बाद पुष्प का, ठीक है, निषेचन के बाद पुष्प का फल में बदल जाता है। कौन सा भाग फल में बदल जाता है निषेचन के बाद? तो आपको बताना है कि निषेचन के बाद पुष्प का अंडाशय भाग फल में बदल जाता है, ठीक। फिर देखिए नर जनन अंगों से संबंधित ग्रंथि है, ठीक, तो नर जनन अंगों से संबंधित ग्रंथि प्रोस्टेट ग्रंथि है। फिर देखिए अगला, पुरुषों में वृषण वृषण कोश के भीतर स्थित होते हैं क्योंकि इससे निर्माण में सहायता मिलती है। तो किसकी सहायता मिलती है? तो बताना है पुरुषों में वृषण वृषण कोश के भीतर स्थित होते हैं क्योंकि इससे शुक्राणु निर्माण में सहायता मिलती है।
फिर देखेंगे अगला तो क्या है, बताएंगे कि अंडाशय, गर्भाशय, डिंबवाहिनी मादा जनन तंत्र का भाग है, मतलब नहीं है, ठीक, ये बताना है। तो क्या है, कौन सा भाग नहीं है और कौन सा भाग है ये बताना है इसमें, ठीक। तो आपके दो क्वेश्चन इसमें बन जाते हैं। तो आपको बताना है कि अंडाशय, गर्भाशय, डिंबवाहिनी, ठीक, मादा जनन तंत्र का भाग है। प्रश्न आपका यहाँ बनेगा कि मादा जनन तंत्र का भाग है, एक क्वेश्चन बनेगा, तो एक क्वेश्चन बनेगा अगर नहीं है तो आपको बताना है कि अंडाशय, गर्भाशय, डिंबवाहिनी मादा जनन तंत्र का भाग है, शुक्रवाहिका नहीं है, ठीक। फिर देखिए अगला क्या है, हिपेटाइटिस एक विषाणु जनित रोग है, ठीक है, हिपेटाइटिस एक विषाणु जनित रोग है जिसका संचारण यौन संबंधों द्वारा नहीं होता है, ठीक। तो ये हो गया। अब इसके बाद यहीं से हमारी क्लास समाप्त होती है, ठीक। Thanks class, thanks for watching this video.